हाय एवरीवन, तो आज मैं आप लोगों के लिए मुरमुरे से बना हुआ एक बहुत ही आसान सा नाश्ता लेकर आई हूँ, जो कि खाने में तो टेस्टी है ही, साथ ही में बहुत हेल्दी भी है। बनाने में इतना आसान है कि 10 मिनट में आप इसको बनाकर तैयार कर लेंगे और सिर्फ 2 छोटे चम्मच ऑयल का हमें इसमें यूज़ करना होगा, ज़्यादा ऑयल की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसलिए अगर आप लोग हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप इस नाश्ते को आसानी से बनाकर खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए, हम लोगों ने मेजरिंग कप के हिसाब से यहाँ पर 3 कप मुरमुरा लिया है, जिसको हम पफ राइस भी कहते हैं, कुछ जगह पर इसको लाई भी कहा जाता है। बस वही वाला मुरमुरा हम लोगों ने ले लिया है। आप किसी भी कटोरी से मेजरमेंट कर सकते हैं। अब इस सारे मुरमुरे को हम लोग डाल देंगे एक मिक्सिंग ग्राइंडिंग जार में, ये देखिए। और इसी के साथ में ही हमने लिया है 1 कप जितनी सूजी। सूजी आपके पास जो भी है, बारीक या मोटी, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। इसको हम ग्राइंड कर लेते हैं। और यहाँ देखिए, हमने इस तरीके का इसको ग्राइंड कर सकते हैं। आपने देखा है कि इसको हमने थोड़ा दरदरा सा ग्राइंड किया है, बहुत ज़्यादा बारीक सूजी नहीं हो पाती है। अब हम इसको निकाल देंगे एक बोल में और यहाँ पर हम लोग इसमें ऐड करने वाले हैं थोड़ा सा पानी। तो पानी डालकर हमें इसका बैटर बनाना होगा। यहाँ पर आप चाहें तो इसमें दही का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास बटर मिल्क यानी कि छाछ है तो उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लेकिन क्योंकि दही और छाछ हर वक्त हमारे पास नहीं होती है, तो मैं आपको ये वाला जो रेसिपी है ये आपको मैं बिना दही और बिना छाछ के ही बनाना सिखा रही हूँ, सिर्फ पानी से, जिससे कि कोई भी इसको आसानी से बना सकेगा और आपको बनाने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी कि हमें क्या चीज़ इसमें इस्तेमाल करनी होगी या फिर हम दही की जगह पर क्या यूज़ करें, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आएगी। दही छाछ है तो आप 1 कप दही छाछ इसमें यूज़ कर लीजिए और बाकी का पानी यूज़ कर लीजिए। और अगर आपके पास दही या छाछ नहीं है तो आप उसको स्किप करके आप सिर्फ पानी से बना सकते हैं, जैसे कि मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पर हम इसका बैटर बना लेते हैं। तो ये देखिए, इस तरह की कंसिस्टेंसी का हमने इसका बैटर बना लिया है और इस तरह का बैटर बनाने में लगभग मुझे 2.5 कप जितना पानी का इस्तेमाल हुआ है। तो बस अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे एक बार बढ़िया से। और इसकी कंसिस्टेंसी हमें कुछ इस तरह की रखनी है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखना है, बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना है। बस अब इसको बनाने के बाद में हम इसको ढक करके 5-7 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि सूजी भी है ना, तो वो फूल करके तैयार हो जाएगी। यहाँ देखिए, एक पैन में हमने ले ली थी थोड़ी सी कच्ची मूंगफली, उसको हम ऐसे ही रोस्ट कर रहे हैं, यानी कि बिना ऑयल के हमने रोस्ट कर लिया है। हल्का सा इसमें वक्त लगता है रोस्ट करने में, अगर आपके पास टाइम ना हो तो आप लगभग 1 छोटा चम्मच इसमें ऑयल डाल दें, जिससे कि बहुत ही जल्दी रोस्ट होकर के तैयार हो जाती है। मैं इसको बिना ऑयल के बना रही हूँ, जो कि थोड़ा हेल्दी भी रहेगा। और यहाँ देखिए, हमारी मूंगफली अच्छे से रोस्ट होकर के तैयार हो गई। जैसे ये रोस्ट हो जाती है ना, अच्छे से क्रैक ये नजर आने लगते हैं आपको, देखिए, और थोड़े से इसमें से खुशबू भी आने लगती है। बस इसको ठंडा कर लेते हैं हम लोग। अब हमने ले लिया है एक मिक्सिंग ग्राइंडिंग जार, उसमें हमने अपनी मूंगफली के छिलके निकाल करके उसको ऐड कर दिया है। साथ ही में हम ले रहे हैं थोड़ा सा जो पका वाला नारियल होता है ना, सूखा वाला, वो नारियल के टुकड़े हमने ले लिए हैं। आप इसकी जगह पर डेसिकेटेड कोकोनट का यूज भी कर सकते हैं। इसको हमने हल्का सा ग्राइंड कर लिया है। यहाँ पर एक पैन में हमने ले लिया है 1 छोटा चम्मच तेल। तेल जैसे ही गर्म हो जाएगा उसमें हम डाल देंगे थोड़े से राई के दाने, साथ ही में डाल देंगे थोड़ी सी उड़द की दाल और थोड़ी सी चना की दाल। दोनों ही दालों को हमने डाल दिया है। फ्लेम को हमें इस वक्त बिल्कुल लो रखना है।
और दालों को हमें हल्का सा इनको क्रैकल होने तक पकाना होगा, यानी कि हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए, उसमें से आवाज़ आने लगती है क्रैक होने की, बस इतना ही हमें इसको पकाना होगा। तो बस दाल जैसी हल्की सी पक जाती है, इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी, हमने हरी मिर्च को बारीक बारीक चॉप करके ले लिया है, वो हम डाल रहे हैं। आप चाहें तो पहले यहाँ पर प्याज के दाने भी डाल सकते हैं, जैसे प्याज अगर आप खाना चाहते हैं तो लहसुन और प्याज भी इसमें ऐड कर सकते हैं चॉप करके। मैं बिना प्याज लहसुन के बना रही हूँ तो मैंने डायरेक्ट इसमें हरी मिर्च का यूज़ कर लिया है। तो हरी मिर्च को बारीक चॉप करके इसमें ऐड कर दिया है। साथ ही मैंने लिए हैं थोड़े से मटर के दाने। मटर के दाने मैंने यहाँ पर बॉईल करके ले लिया है। थोड़ी सी गाजर को मैंने कद्दूकस करके ले लिया है। इसके अलावा आपको जो भी सब्जियां पसंद है, बच्चे जो भी सब्जियां खाना पसंद करते हैं वो इसमें ऐड की जा सकती हैं। जैसे आप बारीक कट के पालक यूज़ कर सकते हैं, मेथी यूज़ कर सकते हैं, या कैबेज हो वो यूज़ कर सकते हैं, फूल गोभी को ग्रेट करके यूज़ किया जा सकता है, या फिर कच्चे आलू को भी आप ग्रेट करके इसमें यूज़ कर सकते हैं। जो सब्जियां आपके पास अवेलेबल हो वो आप ऐड कर लीजिए, जो ना हो उसको स्किप कर सकते हैं। तो बस इनको हल्का सा हमें रोस्ट करना है, बहुत ही हल्का सा क्रंचीनेस इसमें होनी चाहिए। और यहाँ देखिए हमारा बैटर बिल्कुल सेट होकर के तैयार हो गया। कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी है। अब अगर आपको लगता है कि इस टाइम पर आपका बैटर थोड़ा पतला हो गया है तो आप इसमें थोड़ी सी सूजी या फिर 1 चम्मच मैदा ऐड कर सकते हैं, या फिर अगर थोड़ा पतला गाढ़ा लगता है तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दें। हमने जो भी सब्जियां पकाई थी वो इसमें ऐड कर दी है। इसी के साथ में थोड़ा सा चॉप्ड फ्रेश कोरिएंडर यानी कि हरा धनिया हम इसमें ऐड कर देंगे। और हमने जो अभी मूंगफली का मसाला पीसा था ना, मूंगफली और नारियल का, वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया। वो वाली जो क्लिप है वो इसमें से स्किप हो गई है, तो आप उसको भी ऐड कर दीजिएगा दोस्तों। साथ ही में हमने डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक, और नमक डालने के साथ में हमने थोड़ा सा इसमें डाल दिया लाल मिर्च का पाउडर। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें। हल्का सा अगर इसमें मिर्ची होती है, थोड़ा सा तीखापन होता है तो थोड़ा अच्छा लगता है। तो बाकी अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसको पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। बस सभी चीज़ों को हम कर देंगे बढ़िया से मिक्स। और यहाँ पर आप मूंगफली और नारियल का जो हमने मसाला पीसा था उसको ऐड करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, उसको ज़रूर ऐड कर दें। उससे बहुत ही अच्छा क्रंचीनेस हमारे नाश्ते में आता है, बच्चों को खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। इसके अलावा आप इसमें कोई ड्राई फ्रूट्स अगर ऐड करना चाहें तो वो भी ऐड कर सकते हैं। जैसे मूंगफली की जगह पर आप इसमें बादाम या काजू का यूज़ भी कर सकते हैं, थोड़ी सी किशमिश भी ऐड की जा सकती है, उनका फ्लेवर भी बहुत ही अच्छा जाता है। बस हमने बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया है। तो इन सभी चीज़ों को हम बढ़िया से कर देंगे यहाँ पर मिक्स। अभी तक हमने किसी भी खटाई का इसमें इस्तेमाल नहीं किया है, तो हमें कौन सी खटाई का इस्तेमाल करना है वो मैं आपको इसी वीडियो में आगे बता दूंगी। तो बस इसको मिक्स करके हम लोग रख देते हैं। यहाँ पर देखिए हमने ले ली है कुछ इस तरीके की दो कटोरियाँ। इस तरह की कटोरियाँ मोस्टली सभी के घरों में होती है, इसलिए मैंने इस तरीके की ले ली है। अगर आपके पास जो प्लेट्स होते हैं जो दही बड़े के लिए हम सर्व करने के लिए लेते हैं ना, वो हो तो वो ले लीजिए। दोनों ही कटोरियों को हमने ऑयल से काफ़ी अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए हम लोगों ने ले ली है कढ़ाई। कढ़ाई में हमने थोड़ा सा पानी डाल करके उबलने के लिए रख दिया था। साथ ही में रख दी है एक रिंग। रिंग की जगह पर आप कोई कटोरी रख सकते हैं या कोई स्टैंड रख सकते हैं या फिर बर्नर भी रखा जा सकता है। यहाँ पर जो हमारा बैटर है उसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया था सभी चीज़ों को। अब हम इसको जालीदार बनाने के लिए, सॉफ्ट बनाने के लिए इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जितना बेकिंग सोडा यहाँ पर डाल रहे हैं।
और अभी तक हमने इसमें कोई खटाई ऐड नहीं करी है। तो सोडे को एक्टिवेट करने के लिए हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नींबू का रस। तो नींबू का रस को हम डायरेक्ट इसके ऊपर ही स्क्वीज कर रहे हैं और ये देखिए नींबू का रस डालते के साथ में ही एक्टिवेट हो गया है, इसमें बबल्स नजर आ रहे हैं। तो बस इसको हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप हाफ टी स्पून जितना ही इसमें इनो का यूज़ कर सकते हैं। फिर आपको लेमन जूस यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, वो ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है। हमने पूरे मिक्सचर को अच्छे से मिक्स कर लिया है। दोनों कटोरियाँ हम लेंगे हमारी और दोनों बोल्स में हम लोग थोड़ा थोड़ा करके बैटर इसको फिल कर देंगे। आप चाहें तो आपके पास जो बड़ी वाली प्लेट्स होती है, नाश्ते वाली प्लेट्स, उसमें भी बना सकते हैं। आप चाहें तो इस तरीके से बना सकते हैं। यहाँ पर आपको इडली वगैरह के स्टैंड की या ढोकले की प्लेट की किसी की भी ज़रूरत नहीं है, आप इस तरीके से बना सकते हैं। और आप बनाना चाहें तो आप इडली स्टीमर में भी बना सकते हैं, वो भी बहुत ही ईजी पड़ेगा आप लोगों के लिए। तो बस इसको हमने फिल कर लिया है। यहाँ पर हमने एक प्लेट भी इसके अंदर लगा दी थी, रिंग के ऊपर एक प्लेट रख दी है और उसके ऊपर हम अपनी कटोरियों को सेट कर देंगे। कटोरियों को सेट करने के बाद में ढक करके इसको हमें स्टीम करना होगा। फ्लेम को मीडियम हाई ही रखना है, लो फ्लेम पर नहीं रखना है। लगभग 7 से 8 मिनट में अच्छे से स्टीम होकर के तैयार हो जाती है। दूसरी तरफ हम लोगों ने ले लिया है एक पैन। पैन को हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। इसके अंदर डालेंगे हम थोड़ा सा ऑयल। बहुत ज़्यादा ऑयल की हमें इस वाले नाश्ते के लिए बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, तो लगभग एक छोटा चम्मच ही इसमें हम ऑयल ऐड करेंगे। यहाँ पर ऑयल को चारों तरफ फैला देंगे और इसको अब हम गर्म होने देंगे। जैसे हमारा पैन गर्म हो जाता है हम इसके बीचों बीच में डाल लेंगे हमारी जो हमने बैटर लिया था ना, वो वाला बैटर इसके बीच में डालेंगे। हल्का सा इसको स्प्रेड करेंगे, बहुत ज़्यादा इसको फैलाने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप से जितना इसको फैलना होगा उतना ही फैल जाएगा। लो फ्लेम पर हमें इसको ढक करके पकाना होगा, क्योंकि नीचे से अभी ये एकदम क्रिस्पी हो जाएगा ना अगर लो फ्लेम रखेंगे तो अंदर से सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी बनेगा। तो ये देखिए नीचे से एकदम बढ़िया हो गया, ऊपर से इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है, तो आपको लगेगा कि नीचे से पक चुका है। तो बस अब हम इसको यहाँ से फ्लिप कर देंगे और ये देखिए कितना बढ़िया इसका कलर आया है ना, एकदम परफेक्ट हमारा ये नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। तो बस लो फ्लेम पर नीचे से भी इसको सिकने देते हैं, हमें दोबारा इसको ढकने की जरूरत नहीं है। और ये देखिए पीछे की साइड से भी इसका कितना अच्छा सा इसका कलर आ गया है, ये देखिए बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो इसको बस निकाल लेते हैं एक प्लेट में और ये देखिए हमारा कितना टेस्टी सा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है। मैं एक और तरीका आप लोगों को दिखा देती हूँ जिससे कि आपको जो भी कन्वीनियंट लगे आप उस तरीके से बना सकते हैं। तो हमने पैन को फिर से रख दिया है गैस पर और इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। फिर से अगर आप दूसरे तरीके से बनाना चाहते हैं तो ऑयल को हम गर्म होने देंगे और जो बचा हुआ पूरा पूरा बैटर है वो इसके अंदर हम लोग डाल देंगे अब। और इसको किसी भी स्पैचुला या स्पून की सहायता से चारों तरफ हल्का सा फैला देंगे। थोड़ा मोटा ही हमें इसको रखना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है। तो बस इस तरीके से एक गोल सी शेप में हम इसको फैला रहे हैं। आप दोनों में से किसी भी एक तरीके से बना सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। इसको नीचे से सिकने देते हैं, ढक देंगे और ढक करके लो फ्लेम पर नीचे से अच्छा सा सिकने देते हैं जब तक कि ऊपर से इसका कलर थोड़ा चेंज नहीं हो जाता है। और ये देखिए ऊपर से इसका कलर एकदम चेंज हो गया है, एकदम ड्राई लग रहा है, इसका मतलब ये सिक गया है। इसको पलटने के लिए आप एक थाली इसके ऊपर रखिए और उसको फ्लिप कर दीजिए और इसको आसानी से हम लोग पलट सकेंगे बस। और अब हम इसको फिर से इसमें वापस डाल देते हैं और नीचे की तरफ से भी सेक लेंगे। तो हम गैस को फिर से ऑन करेंगे, हमने बीच में बंद कर दिया था ना गैस को।
तो बस अब हम लोग गैस को फिर से ऑन करेंगे और इसको नीचे की तरफ से भी सिकने देंगे, जिससे कि दोनों तरफ से अच्छा सा क्रिस्पी हो जाएगा और बीच में से एकदम सॉफ्ट रहेगा। तो इस टाइम पर इसको ढकने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, मीडियम फ्लेम पर इसको हमें सेकना होगा। और ये लीजिए हमारा ये नाश्ता भी बनकर तैयार है। तो आपको दोनों में से जो भी तरीका सबसे बेस्ट लगता है उस तरीके से आप इसको बना सकते हैं। तो आपको कौन सा तरीका ज़्यादा अच्छा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखते हैं, पास से दिखाती हूँ आपको कितना परफेक्ट ये हमारा नाश्ता लग रहा है। तो जो हमने नाश्ता स्टीम करके बनाया था वो भी तैयार हो गया है। इसको हम इस तरीके से इंसर्ट करके देखते हैं टूथपिक को, तो ये देखिए एकदम क्लीन है। लगभग 7 से 8 मिनट इसको लगते हैं स्टीम होने के लिए और ये परफेक्टली स्टीम होकर तैयार हो गया है। इसको पहले ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद में इनको निकालेंगे। तो ये जो हमारा नाश्ता है ये भी ठंडा हो गया है। तो अब पहले हम इसके साइड्स को रिलीज कर लेंगे। तो एक नाइफ की सहायता से पहले इसके साइड्स को आप रिलीज कर दें और उसके बाद में हम इसको टैप करके फिर निकाल देंगे। तो दोनों ही पहले नाश्ते को हम साइड से पहले रिलीज कर देते हैं। हमने नीचे ऑयल लगाया था काफ़ी अच्छे से, तो ये बिल्कुल भी चिपकेंगे नहीं, बहुत ही आसानी से रिलीज हो जाएंगे। आप इडली स्टैंड में बनाएंगे तो आप स्पून की सहायता से भी इसको आसानी से निकाल सकेंगे। तो बस एक प्लेट में इसको ट्रांसफर करेंगे, फ्लिप करेंगे इस तरीके से और हल्का सा टैप किया और ये हमारा नाश्ता बिल्कुल बाहर निकल के तैयार हो गया है। ये देखिए एकदम परफेक्ट लग रहा है। बच्चों को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और ये देखिए मैं आपको एकदम पास से दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी लग रहा है। हमने इस नाश्ते को बनाने के लिए कोई दही वगैरह का यूज़ नहीं किया था, फिर भी आप देखिए कितना ये सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। एकदम पास से मैं आपको दिखाती हूँ कितना बढ़िया ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। लग रहा है ना एकदम परफेक्ट। तो बस आप इसके साथ अपनी मनपसंद कोई भी चटनी बनाइए, कोई डिप बनाई है, ग्रीन चटनी या फिर इमली की चटनी या फिर दही वाली चटनी, किसी भी चटनी के साथ आप इसको एंजॉय कर सकते हैं। या फिर अगर हो सके तो नारियल की चटनी के साथ आप इसको बनाइएगा और फिर देखिएगा कितने परफेक्ट आपको ये नाश्ता लगता है। तो ये वाले नाश्ते को मैं एक बार आपको कट करके भी दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है और आप इसको जब कट करेंगे तो ही आपको पता चल जाएगा कि ये कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। देखिए लग रहा है ना एकदम परफेक्ट सा। और ये देखिए एकदम परफेक्ट हमारा ये नाश्ता बनकर के तैयार हो गया है। एकदम अंदर से इसकी जाली देखिए आप कितनी परफेक्ट लग रही है, एकदम बढ़िया सब्जियों से भरा हुआ बिल्कुल टेस्टी और बढ़िया सा नाश्ता, जिसे बच्चे जो सब्जियां खाने में नखरे करते हैं ना, इस नाश्ते को तो वो छोड़ेंगे भी नहीं, इतना टेस्टी ये नाश्ता बनकर तैयार होता है। तो बस आप इस नाश्ते को बनाइएगा, खाइएगा और आपको कैसा लगा मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइए। अगर आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी है तो please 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 like share ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। साथ में नोटिफिकेशन बेल फिर से प्रेस कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.